नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, एकादशी का दिन और बस दो केला। भगवान् विष्णु सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। एकादशी का दिन भगवान् विष्णु को बहुत ही प्रिय है और हमारे हिंदू धर्म में केले का पेड़ का बहुत ही महत्व है, बहुत ही पवित्र माना जाता है, क्योंकि सभी, लगभग सभी व्रत, त्योहार या कोई मांगलिक कार्य हो तो बिना केले का पेड़ या केले के पत्ते के वो पूरा ही नहीं होता। कहते हैं केले के पेड़ में ही भगवान् विष्णु का वास होता है और केले की पूजा करने से जीवन में सुख शांति आती है और परिवार में आपस में प्रेम बना रहता है, संतान की प्राप्ति होती है। जो व्यक्ति भगवान् विष्णु को केले का भोग लगाता है वो कभी भी निसंतान नहीं रहता। याद रहे, एक केला कभी मत चढ़ाइएगा और बेजोड़ा केला भी नहीं, यानी जब भी चढ़ाइए जोड़ा में दो, चार, छः, आठ इस तरह से चढ़ाना है। दोस्तों, एकादशी का दिन और केले, क्या करें कि भगवान् विष्णु की कृपा आप पर मिल जाए। कोई भी एकादशी हो, एक साल में करीब चौबीस एकादशियाँ आती हैं और सभी एकादशी अपने आप में अलग-अलग महत्व रखती हैं। कहते हैं केले का पेड़ का अगर आप पूजा करते हैं, खासकर एकादशी के दिन या बृहस्पतिवार के दिन, हल्दी की गांठ, चने की दाल, गुड़, ये सभी चीज़ें केले के पेड़ के जड़ में समर्पित करते हैं, एक लोटा जल अर्पित करते हैं, थोड़ा सा अक्षत पुष्प जैसी मंगल चीज़ों को अगर आप चढ़ाते हैं तो ऐसा करने से आपको भगवान् विष्णु का तो आशीर्वाद मिलता ही, साथ ही बृहस्पति से संबंधित तमाम दोषों से भी आपको मुक्ति मिलती है और भाग्योदय होता है। जीवन में आप पीछे मुड़कर कभी नहीं देखते। दोस्तों, याद रखिएगा, जब भी भगवान् विष्णु का दिन आता है, चाहे वो एकादशी हो, बृहस्पतिवार हो, केला मत खाइएगा, क्योंकि अगर इस दिन आप केला का आप पूजा करते हैं, केला अर्पित करते हैं भगवान को, इसलिए आपको नहीं खाना चाहिए। और ज़्यादा केला भी वैवाहिक जीवन में अशांति लाता है, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर आप भी नियमित रूप से केला खाते हैं तो खाइए, पर अगर आपको लगता है वैवाहिक जीवन में विष घोला जा रहा है या घुल रहा है, तब केला का प्रयोग कम कर दें। केला ज़्यादा खाने से वैवाहिक जीवन नरक बनता चला जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। दोस्तों, ये तो थी केले के संबंधित कुछ अचूक जानकारियाँ। अब ये जान लें, कोई भी एकादशी हो या फिर गुरुवार का दिन हो, आप केले के वृक्ष के नीचे एक लोटा जल जरूर अर्पित करें और साथ में गुड़, चने की दाल, मुनक्का, हल्दी की गांठ, पीली हल्दी का गांठ, ऐसा करने से जीवन में कभी भी तकलीफ़ें नहीं आती हैं, तकलीफ़ें परेशान नहीं करती है। दोस्तों, वैसे तो हर किसी के घर में अभी केले का वृक्ष हो नहीं सकता, इसलिए हम केले का ही आपको उपाय बतलाएंगे। तो चलिए, आपको करना क्या है, आप कोई भी एकादशी हो, दो केला लीजिएगा। जब भी लीजिए दो जोड़ा में एक केला कभी अर्पित मत कीजिएगा भगवान को। दो केला लीजिए और लाल कपड़े में रखकर विधिवत पूजा कीजिए। थोड़ा सा अक्षत, पुष्प, चंदन, कुमकुम लेकर और फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का यथासंभव जप कीजिए। आप देखिएगा ऐसा करने से आपकी तमाम परेशानियां धीरे धीरे समाप्त होनी शुरू हो जाएगी। कम से कम पांच एकादशी कीजिए, आपको और लाभ होने लगे तो आप लगातार कीजिए। महीने में तो दो ही एकादशियाँ आती हैं, बृहस्पतिवार के भी दिन कर सकते हैं। आप चाहें तो अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए प्रार्थना भी कर सकते हैं। और पूजा के बाद आप रात भर केला को वहीं मंदिर में पड़े रहने दें, क्योंकि एकादशी और बृहस्पतिवार के दिन केला नहीं खाना चाहिए। इसके बाद अगले दिन सुबह नहा कर वो दोनों केले उठा लें, अपने माथे से लगाइए और पूरे परिवार के साथ प्रसाद ग्रहण कीजिए। यकीन मानिए आपके जीवन की तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी और जो भी संतान संबंधी खासकर अगर आपकी मनोकामनाएं हैं तो वो हाथों हाथ पूरी होगी। दोस्तों, केला में अद्भुत गुण है। कहते हैं केला रोज़ खाना चाहिए, पर वैवाहिक जीवन में परेशानी हो तो मत खाएं। हम दोबारा से रिपीट कर रहे हैं। दोस्तों, हमारे धार्मिक मान्यताओं में केले का वृक्ष का बहुत ही महत्व है और ये तो आप जानती हैं। लेकिन अगर आप लड़की हो या लड़का हो, अगर आप मांगलिक हैं, विवाह में देरी हो रहा है, तब क्या करेंगे? केले के पेड़ से शादी कर दी जाए तो मांगलिक दोष दूर हो जाता है। भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी दोनों को ही केला आप जरूर चढ़ाइए नियमित रूप से। घर में सुख, शांति और समृद्धि बढ़ती है और वैवाहिक जीवन सुखी हो जाता है। दोस्तों, हम पहले भी आपको जैसे बतलाए हैं, अगर आप पुखराज नहीं पहन सकते हैं तो हल्दी की गांठ धारण करें, और अगर ये भी नहीं आप कर रहे हैं तो आप केले के वृक्ष का जड़ धारण करें। यकीन मानिए बृहस्पति संबंधी तमाम परेशानियां दूर होगी और जीवन में खुशियां भी आएंगी। धारण कैसे करना है? बुधवार की शाम में आप जाइए, एक रुपये का एक सिक्का, एक लोटा जल, एक सुपारी लेकर, और थोड़ा सा जल डालें केले के वृक्ष में, और फिर वो सिक्का और सुपारी वहाँ पे रख दें और उनसे प्रार्थना करें, मैं आपको कल लेने आऊँगा या आऊँगी, आप मेरे साथ चलिएगा, हम चाहते हैं हमारा बृहस्पति मजबूत हो, जीवन में खुशियाँ आए, आनंद आए। ऐसा कहकर आप वापस चले आइए और बृहस्पतिवार के दिन सुबह नहा वहा के जाइए और थोड़ा सा जड़ निकाल कर आप ले आइए और फिर पीले धागे में या पीले कपड़े में लपेट कर अपने बाह में या गले में धारण करें। आप पर्स में रख सकते हैं, तिजोरी में रख सकते हैं, लेकिन न्योता जरूर दीजिएगा, क्योंकि आप किसी को भी बुलाते हैं तो न्योता तो देना पड़ता है। भाई आप मेरे घर आइए, पधारिए, ठीक उसी प्रकार इज्जत से लाइएगा तो आपको इसके बेनिफिट हंड्रेड गुना ज़्यादा मिलेंगे। दोस्तों, इस छोटे छोटे उपायों को करके आप जीवन को खुशियों से भर सकते हैं और भगवान विष्णु की असीम कृपा आप पर यूं ही बरसती रहे। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। हर हर महादेव।